स्वेता प्रांजल और लक्षुमन जी भी जुड़ चुके हैं परियंका सिंग जी गुड़ वानिंग निहार और कौन जुड़ है वाई नेहा सिंग बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी को और आरजुन सिंग भी जुड़ गये हैं चलिए बच्चा फिर हम लोग आगे बढ करते हैं कि ठीक है ओके गुड़ तो बच्चा चलो आगी चलते हैं कि कुष्चन नंबर पहला क्या कहता है ध्यान से देखिए कुष्चन नंबर फइस्ट है कहरा निम्न दुगहात समी करणों के मूलों की प्रकृति ग्याद कीजिए क्या करना है प्रकृति ग्याद करना है प्रकृति मतलब जनते हो कि इसके मूल वास्तविक होंगे या फिर कल्पनिक होंगे या कैसे होंगे ये चीज हमें निकालना है ठीक है ध्यान दीजी आप लोग वास्तविक होंगे कल्पनिक होंगे या फिर आभासी होंगे ये सब च चलो मैं बताता हूं कैसे, ग्यांत कीजिए और आगे कह रहा है, यदि इनका अस्तित्थ है तो उन्हें ग्यांत कीजिए, बहुत अच्छा है, ठीक है, यदि अस्तित्थ है तो ग्यांत कीजिए, मतलब मूलों को ग्यांत कीजिए, तो भाईया देखो मैं पहले आपको पूरा कांसेप्ट बता देता हूं मूलों की प्रकृति कैसे समझते हैं पहले इधर साइड समझे लो आप लोग समझे लो पहले यहाँ पर यह चीज आपको आना चाहिए यहाँ पर आप लिखलो इंपॉर्टेंट फैक्ट है यह हम लोग निकालते हैं B2-4AC जिससे बिवित कर बोलते हैं इसे D से भी निनोट करते हैं ठीक है इसे क्या करते हैं डी से भी निनोट करते हैं एक प्रकार से आपका सुत्र होता है कंडिशन लिखो आप लोग फटा-फट पहली कंडिशन फ़स्ट कंडिशन क्या है जल्दी से नोट करो बच्चा तीन कंडिशन होगी तीनों आपको याद करनी है पहला है मूल भिन भिन वा वास्तविक होंगे दो मूल दो भिन वास्तविक मूल होते हैं कब लिखो पहले दो भिन वास्तविक मूल होते हैं कब होते हैं ध्यान देना बच्चा ये तब होते हैं जब या लिखो यादी 20 स्क्वायर माइनस 4AC का जो मान है वो सुनने से बढ़ा हो क्या हो सुनने से बढ़ा हो सिंपल सी बात है जो समी करना दिया रहेगा उसमें आप 20 स्क्वायर माइनस 4AC निकालोगे अगर उसका मान एक दो तीन चार पांच कुछ भी आ जाता है मतलब सुने से बढ़ाए सुने ना आए तो उसके दो मूल होंगे वास्तविक होंगे आपने चलिक दोगे मूलों की प्रकृति इसके दो वास्तविक मूल होंगे भाई मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ एकी कमेंट बार बार ना करने तो बलख कर देंगे जिसे देखो परलाद प्रजापती है एक कहें को डंडा करो रचार पढ़लो चुपचा भस ठीक है एक बार कमेंट कर दिये मैं देख रहा हूँ ठीक है चलो दूसरा ये फर्स्ट हो गया सिकेंड दो बराबर वास्तविक मूल होंगे कब होंगे देखो दो बराबर वास्तविक मूल होंगे तीन सर्थ होती है ध्यान देना दो बराबर वास्तविक मूल होंगे कब होंगे देखो बच्चा ध्यान दो यादी बी स्क्वाइर माइनस फोर एसी का मान सुनना के बराबर हो ठीक है देखो लाइट थोड़ा कम जल रही आगे से मैं एक लाइट बंद होके उसको सही कर देता हूँ आप आधा मिनट रुख जाओ कहीं जाना मत ठीक है लिख लो जल्दी नोट करो इतना अभी कुईस्चन जो कराऊंगा तो ना तो काम लगेगा याद रखना इनका सबका यह सब याद रखना तीनों कंडिशन कि अगे चलें आवाज होगा ठीक है ना चलो कमेंट करके बताव जल्दी से चलो ओके गुड तो लाइट कुछ बढ़ी की नहीं बोलो यह कुछ तो बोलो ना यार चलो आगे चलते हैं दो बराबर और वास्तविक मूल होंगे यह 20 स्कार माइनस फॉर इसी क्या होगा यह सुनने के बराबर होगा तीसरा है कोई भी वास्तविक मूल नहीं होगा कब ओर निचे दिखेर хॉक्ति आप डिखें से नहीं दिखें साइड लिखनों कर साइड थोड़ा परशाइड टाइप पड़्रा है चलो मैं उपर लिक देता हूं करें कि जमिटा देता हूं अब具 Soc Between मतलब नहीं क्विश्चन का आप तो कोई मतलब नहीं नहीं है कि कुश्चन तो आप लोग जानी गया हो लिखी लिए हो ठीक है तो चलो ओके गुड अब ध्यान देना हम लोग क्या पढ़ रहे हैं पहला सवाल पढ़ रहे ना चलिए तीसरा क्या है इसमें तीसरा कंडिशन लिखो बच्चा थार्ड वाला क्या है कोई भी वास्तविक मूल नहीं होगा कोई भी वास्तविक मूल नहीं होगा कब नहीं होगा यदि B2-4AC का मान जो है सुनने से छोटा हो ठीक है ये तीन कंडिशन होती है याद रखना सभी बच्चे मूलों की प्रकृति में क्या होता है यदि B2-4AC का मान सुनने से बड़ा होता है तो दो अलग अलग और वास्तविक मूले होते हैं मूले नहीं मूल होते हैं यदि B2-4AC का मान सुनने के बड़ाबर होता है तो दो बड़ाबर और वास्तविक मूल होते हैं और यदि B2-4AC का मान सुनने से भी छोटा हो यानि रिडात्मक हो जाए माइनस में हो जाए तो कोई भी वास्तविक मूल नहीं होते हैं ये चीज आप लोगों को अच्छे से पता होनी चाहिए बस और ज्यादा कुछ नहीं करना है तो चलो बच्चा लोग फिर हम सब आगे बढ़ जाते हैं फटाफट इतना ठीक है ना आप कोई दिक्कत नहीं न चलिए आप हम करेंगे कुईस्चन ये सब मैं मिटा देता हूं मिटा दूं या रहने दूं बीच में हल कर सकते हैं न रहने दो इनको चलो ऐसे रहने दो इधर साइड में कुईस्चन करता हूं कि इधर साइड में कुईस्चन हल करूंगा अब ध्यान देना बच्चा लोग आप सभी हां ठीक है न यह कौन है भाईया पीवी आरे स्टडी नाम से कमेंट कर रहा है कि मतलब यह अनंद पांडे है का लग रहा है मुझे अब ध्यान दीजिए आप लोग इधर साइड में देखिए हम लोग क्या क्या करने वाले थे हम लोग क्या क्या करने वाले थे ध्यान दीजिए पहला सवाल है इसमें मूलों की प्रकृति ग्यात करने वाला एकसरसाइब 4.4 कलाफटेंट की NCRT मैत अब भ्यास यनि प्रस्नावली 4 दशामलो 4 प्रस्नावली 4 दशामलो 4 कछा 10 की मैत है गडित है पहला सवाल का पहला पार्ट है 2X का स्कॉाइर माइनस 3X क्या कह रहा है 2X का स्कॉाइर माइनस 3X प्लस 5 एक्वल 0 इसमें क्या करना बच्चा हमें मूलों की प्रकृति ग्याद करना है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले इसको स्टैंडर्ट समीकरन का जो है फार्म a x square plus b x plus f equal zero से तुलना करेंगे ठीक बच्चा इसकी तूलना करने पर क्या पाएंगे a b c के मान पाएंगे तो A बराबर देखो यहां से 2 आ जाएगा B बराबर माइनस 3 C बराबर 5 अगर यह compare करना नहीं आता है तो मुझे बता देना ठीक है ना भाई सुसील कुमार देख पा रहा हूं आपका comment चलो यह चीज clear है ना तो अब हम क्या करेंगे आता हा बिवितकर D बराबर लिखो बिवितकर निकालेंगे आता हा बिवितकर उसी को बोलते हैं जो अभी अभी मैंने find किया था यह B स्कॉर माइनस 4 A C को बिवितकर बोलते हैं ठीक है तो लिखो आता हा बिवितकर D बराबर capital D लिखो इसको D बराबर यहां लिख लो B square minus 4AC ठीक है बच्चा इतना ठीक है सभी का मान रख दो ABC का जो भी दिया इसमें रख दो इसका मान हल करके निकाल लो कितना आएगा दिपांसू कितना आ रहा minus 29 आ रहा है चलो ठीक है बच्चा जो भी आ रहा हम यहां निकाल लेंगे इसको ठीक है यहां जगा दिख रही ना चलो B square minus 4AC का वैलू हम निकालेंगे यह क्या है कुछ नहीं दिया भी तो B का मान यहां देखो तो minus 3 दिया है भाई minus 3 4A A का मान दो दिया बच्चा C का मान पांच दिया है चलो रख दो ढखेल दो इसी में सबको तीन तरिका 9 minus 4 2,8 पंच चालिस minus 31 कितना आया minus का 31 आया दिपांसू कहां हो आप कौन सी दुनिया में हो हां आई से हल करोगे मूलों की परकृति क्या होगी चलो बताओ जल्दी इससे बच्चा मूलों की परकृति क्या होगी कहां गया वो आला ये मिल गया तीसरा कंडिसन में था कि कोई भी वास्तिविक मूल नहीं होगा no anyone real root if V square minus 4AC is less than 0 तीसरी कंडिसन हो गई न फालो देखो ये minus सूने से छोटा है न ये माइनस में अगर कोई गिनती है तो सूने से छोटी होती है यानि जो विद्धकर कमान है V square minus 4AC कमान 0 से कमा रहा है आप नीचे लिखो मूलों की परकृति क्या लिखोगे मूलों की परकृति लिखो यही तो मेन था निकालना था लिखो मूलों की परकृति लिखो यहां यहां बिविद्धकर बिविद्धकर कैप्टल डी का मान सूनने से बिविद्धकर डी का मान सुनने से कम आ रहा है या सुनने से छोटा आ रहा है आता हाँ इसके कोई भी वास्त बिविद्धक मूल नहीं होंगे लिख लो अब मैं सब चीज नहीं लिखोंगा ठीक है सुन रहे हो समझ रहे हो लिख लो क्या लिखोगे बच्चा लिख लो अता हाँ बिविद्धकर डी का मान जीरो से छोटा आ रहा है अता है इसके कोई भी मूल नहीं होंगे देखो मैंने यहां हल किया फिर वहां किया थोड़ा इसी गड़बर यह लिखा उलजा पुलजा यह चीज मैं अब मिटा देता हूं इसका कोई मतलब नहीं है चलो बात समझ में आ गई ना भाई साहब सभी लोग को चलो ठीक है ओके गुड़ चलिए अब क्या करेंगे हम लोग अब अगला देख लो वाई सुसी लेक तरफ से पढ़िए सब कुछ होगा अभी तो चल रहा है फोर तो फोर के बाद फाइफ होगा सिक्स होगा ता बेट होगा ना जो चातर लिखना चाहें वीडियो पीछे करके लिख लें देखिए तीन चीज है या तो डी कमान सुनने से बढ़ा आएगा या सुनने से छुटा आएगा और या ही सुनने के बराबर आएगा तीन इस्तिती तो होगी न तो अगर डी कमान जो अभी मैंने फाइंड किया वह सुनने आता है सुनने के बराबर आता है तो अभी आपने देखा था कौन सी कंडिशन दूसरी न यही देखा था ना भाईया कि दो वास्त भी मूल होंगे और अगर कम आता है तो कोई भी मूल नहीं होगा इसका सिकेंट पार्ट देख लो कच्छा दस NCRT गडित प्रस्नावली 4.4 कुईस्टन नमबर फर्स्ट सिकेंट पार्ट देखिए तीन एक्स का स्क्वायर माइनस फोर इंटू अंडर रूट 3 सिकेंट पार्ट देखो बच्छा तीन एक्स का स्क्वायर माइनस फोर अंडर रूट तीन और धन चार इसमें क्या करना हमें मूलों की पक्रिती बताना है गुड मॉनिंग अमिज जी हनुमान परसाद अग्रहरी जी गुड मॉनिंग बच्चा सभी को गुड मॉनिंग सुबह 8 बज़े कलास होती है आप लोग सुबह 8 बज़े से आ जाया करिए बिना देर करें चलो ठीक है ओके अब क्या करेंगे सबसे पहले हम इसकी तूलना करेंगे ax square प्लस vx प्लस v equal 0 से यह standard होता है मानक रूप होता है समिकरण का ठीक है अब देखो यहां से हमें मिलेगा a command 3 b command minus 4 under root 3 और c command 4 अच्छा जिनको यह नहीं समझ में आया कि a b c command कैसे आया वो comment करें हम उनको बता देंगे ठीक है जिनको नहीं समझ में आया कि a b c command कैसे आ रहा है वो comment करके बताए बहुत simple सा है बच चाहिए देखो मैं थोड़ा बताई देता हूँ a b c command कैसे आया पता है जैसे अगर हमें a command निकालना है तो हम 3 x square की तुलना a x square से करेंगे और 4 under root 3 की तुलना इससे करेंगे b x से इसके साथ देखो yaks भी लगा होगा कहा गया यह हां इसके साथ यहां पर yaks भी लगेगा ना बीच में तभी तो यह बनेगा बच्चा यह यक्स ठीक है तो तुलना करने का मतलब यही हुआ भाग करना ठीक है इसका मतलब क्या हुआ भाग करना यक्सी स्क्वाइर से यक्सी स्क्वाइर कर दोगे तीन बटा ए आएगा यानि एक अमान तीन आ गया इसका मतलब क्या है एक अबेलू 3 है पायत हमें जो है वो find हुआ मिला चलो अब क्या करोगे ध्यान देना अब इदर साइड में पहले पढ़ाई कर लो बाद बाद में करना अब लिखो आता हा विवित कर डी बराबर बी स्क्वाइर माइनस 4 एसी यही तो हमें निकालना है ना विवित कर डी कमान निकालना है चलो देखो फटा फट क्या आता है हल कर लो बी कमान कितना बच्चा माइनस 4 अंडर रूट 3 का होली स्क्ाइर माइनस 4 एसी एक कमान है 3 सी कमान है 4 देखो एक चीज यहां पर आपको समझना होगा बहुत ही ध्यान से यह माइनस का 4 है ना बाई minus का 4 under root 3 इसका square का मतलब समझो minus का 4 under root 3 square का मतलब यह हुआ कि यह दो बार लिखा है ठीक है? पर इसको दो बार गुड़ा करना होता है इतना clear है न? तो हम क्या करते हैं न? जो गुड़ांक होता आगे पहले उसका अलग अलग गुड़ा कर लेते हैं माइनस 4 का माइनस 4 में गुड़ा करोगे आपको पता है 16 होगा भई प्लस हो जाएगा दोनों माइनस माइनस ना और अंडरूट 3 और अंडरूट 3 का जब गुड़ा करोगे बच्चा तो यह अंडरूट 9 होगा आप सबको पता है और जब हम नौ का वर्गमूल करते हैं वेटा तो यह हो जाता है तीन तो इस तरह से फाइनल में यह फोर्टी एट आएगा आया नहीं समझे में कोई बड़ी बात नहीं इसमें तो हम इसकी जगह पे फोर्टी एट लिख सकते हैं और यह माइनस कचिन यार माइनस लगाओ बई ओके चारत यहीं बारा और बारा चवकड़ा लिस यह फोर्टी एट लिख सकते हैं बराबर सुनने यहां पे हमें बिविक्त कर डी कमान कितना मिला बताओ चलो जल्दी फट से बताओ कितना मिला बच्चा जल्दी बताओ चलो जीरो मिल गया ना जीरो मिल गया ना और मैंने आपको क्या सिखाया था कि अभी दूसरी कंडिशन में क्या लिखाया था कि यदि बिविक्त कर डी कमान सुनने आए तो मूल क्या होंगे दो बराबर मूल होंगे क्या होंगे दो बराबर मूल होंगे बाई यह बंसी कौन है ब कर लहाए करें अरह dated करें मत करो अब लिखो मूलों की पर्किरती नीचे लिखो मूलों की पर्किरती मस बढूंट के लिखो वहीं तो हमें निकालना है ना लिखो कि मूलों की परकृति देखिए यहाँ पर जो भी रूट से उनके नेचर लिखने है मैंने आपको तीन कंडिशन बताया था तीनों में से दूसरी फालो होगी लिखिए यहाँ यहाँ B स्कायर माइनस 4AC यहाँ B स्कायर माइनस 4AC का मान सुनने आ रहा इसके दो बराबर वास्तविक मूल होंगे और यह एक चीजा और भी कहा था बच्चा यह सवाल में क्या कहा था पहले एक बार फिर से हम सवाल पढ़ेंगे यह चीज़ तो आप कर लो इतना कर लो फिर इतना कर लो यह हो गया कि सौरफ पासवान जी गुड मॉनिंग देख पा रहा हूं में आपका कमेंट चलिए ठीक है आगे बढ़ें अब हम लोग अब ध्यान दीजिए आप सभी ध्यान देने वाली बात क्या है वो चीज़ देखो बच्चा पहले आप लोग सवाल मैं एक बार फिर से पढ़ता हूं कच्छा दास की NCRT गड़ी था यह परसना वाली है आपका 4.4 एनी exercise 4.4 question number first का second part है मुखे question पहला क्या कहता है कि निमने दुई घास समय करणों के मूलों की परकृति ग्याद कीजिए यदि मूलों का अस्तित तो हो तो उन्हें ग्याद कीजिए तो इसमें मूलों का अस्तित तो है तो हम क्या करेंगे मूल ग्याद करेंगे क्या करेंगे बच्चा मूल ग्याद करेंगे तो क्या करोगे आप अब इसमें मूल वाला फार्मूला लगाओगे ग्याद करने वाला और दोनों रूट इनके फाइंड कर लोगे चलो नीचे लिखो आता है मूल इतना मैं मिटा दे रहा हूं ठीक है राजन गुपता जी गुड मॉर्निंग चलिए इसको मैं मिटाके अब आगे बढ़ूँगा यह लाइब हर रोज चलती है सुबा आठ बजे से चैनल सब्सक्राइब कर लिजिए जो भी नए बच्चे हैं जिससे पढ़ सकें जो इसको नहीं लिखे थे वीडियो पीछे करके लिख लेंगे थोड़ा वीडियो बैक कर कि आप क्या लिखोगे आप लोग लिखो कि आता है कि मूल बराबर अब क्या करेंगे मूल निकालने के लिए पता है क्या करते हैं लोग कि मूल निकालने के लिए हम लोग एक सुत्र लगाते हैं छोटा सा प्यारा सा क्या है वो भाईया सुत्र जो है लिखो ऐसे लिख लो मूल यक्स बरावर माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट डी डी मतलब बिबीद कर जो आया था भी अपान टू ए ये सुत्र होता है ये क्या होता बच्चा फर्मूला होता है तो चलो इसको हम ले करके क्या करते हैं हल कर देते हैं अब ध्यान दो आप सभी यक्स कमान निकालेंगे यहां से माइनस बी कमान रखेंगे माइनस बी कमान ये माइनस फोर अंडर रूट तीन पहले दिया है प्लस माइनस अंडर रूट डी कमान सुनने आया था ना बच्चा कितना आया था भाई जीरो आया था ना अभी अभी हमने find किया था आपने देखा था डी कमान जीरो आया था अपान टू और ए एक कमान तीन आ रहा है इतना ठीक है इसमें किसी को कोई मुसीबत नहीं है ना यार चलो ठीक है कोई बात नहीं नो प्रॉब्लम अब क्या करोगे बेटा ध्यान दो यहां पर नीचे दिख रहा है ना लेकिन मैं उपर लिख देता हूं क्योंकि कम दिख रहा है यह लो चलो अब देखो ध्यान दो यहां पर यह तो सुन्ने है खतम हो जाएगा जीरो खतम हो जाएगा तो यह प्लस को जाएगा यानि भचेगे भूर इंटू अंडर उट तीन और नीचे चे बचेगा ev 6 और भाइल्बं भी तो बचेगा ना यही तो बचेगा ना हनुमान परसाद काह को डंडा करो यार संजे कुमार जी तो आपको अभी नंबर दिये जाएगा लाइस्ट में आप उस पर संपर करिए और आप पीब्यार इस्टेडी आप डाउनलोड करिए एप के अंदर जाके आप सवाल पूछ सकते हैं वहां से आप कोर्स ले सकते हैं अब देखो यहां पर हम क्या कर सकते हैं इनको काड़ सकते हैं दो दूना चार दो तिया इंच्छा यानि हमें मिलेगा टू इंटू अंडर रूट तीन अपान तीन यह मिलेगा ना फिर इसमें कुछ गड़बड है का नहीं इसको एक लाइन और आगे सिंप्लिफाई करेंगे हम लिख सकते हैं अंडर रूट तीन गुड़ा अंडर रूट तीन बोलो लिख सकते हैं कि नहीं जल्दी बोलो यास यानो भाई इसका गुड़ा करोगे तो अंडर रूट नो आएगा नो का वरग मूल करोगे फिर से तीन आ जाएगा हम इसको लिख सकते हैं इस तरह से हम में दो वराबर और वास्टविक मूल होंगे क्या होंगे बच्चा पढ़े हो गे ना मैंने बताया था दो बराबर और वास्टविक मूल होंगे इसका मतलब दोनों मूल बराबर होंगे तो बराबर होंगे तो हमें दूसरा निकालना ही नहींहीं है यानि हमारे जो मूल हो जाएंगे टूआ अंडर रूटीन कामा टूआ अंडर ूडर तीन होगी यह ही दो मुल हो जाएंगे जो बत्चे स्टार्टिंग से जुड़े उनको समय friends होगा और जो बच्चे बीच से जुड़े ना वही सेशन को पूरा देखें सुरू से वीडियो को बैक करके एक तम स्टार्टिंग से देखें तब समझ में आएगा यहां पर क्या हो रहा है क्योंकि जो मुख्य रूल था ना उसको मैंने पहले ही बता दिया था मैं आपको बता देता हूं तरीका फोन को ना ऐसे गुमा करके पढ़ा करो ऐसे ऐसे गुमा के पढ़ोगे तो पूरा स्क्रीन पर दिखेगा बड़ा दिखेगा अच्छा मुझे एक बात बता आप लोग आप ऐसे करके पढ़ रहे हो मोबाईल अगर हां तो आप लिखो ए और अगर आप ऐसे करके फowąण पढ़ रहरे हो तो आप लिखो बी चलो ऐसे करें तो बी लिखके कमेंट करो और आइसे करें तो ए अक्सर बच्च अश्बा करूए तो इसमें क्या होता हे या आपको छोटा छोटा दिखता है है ना छोटा दिखता है न यार ऐसे क्या है छोटा दिखता इस क्रिन पे अगर मोबाइल को रुटेट कर लोगे तो बड़ा दिखेगा शौरब जी देख पा रहा हूं मैं आपका कमेंट चलो ठीक है तो बच्चा इसमें एक और भी है उसको आप लोग कर लोगे ना यार कि मैं बताई देऊ थार्ड वाला पार्ट कर लोगे ना थार्ड वाला कि नहीं कर पाओगे करवा दूँ देखे अगर कोई डाउट है तो बताईए अमीद कुमार संजीत जीतेंद्र कृष्न सुकला और संजय देखे जितने भी छात्र जुड़े हैं बहुत ही अच्छे हैं आप सभी खूब मेहनत करिए और टाप करिए मैत में हमारी जिम्मेदारी है कि आप टाप कर जाओगे ज चैनल के पिले लिस्ट में जाइए तो अभी तक जितनी कलास चली है पिछले सारे चैप्टर उपलब्ध हैं अगर कोई समस्या होती है तो हम आपको नंबर देंगे अभी उस पर आप संपर्क कर सकते हैं हो सकता है फोन ना उठी एक आद बार तो आपको रिटन किया जाए क कुछ गंटे बाद आप इंतजार कर लेना एक बार कॉल करके मैसेज करके ठीक है ना बाबू लोग चलो मंकेश कुमार अहीर गुड मॉर्निंग जी गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग चलो आगे का है थर्ड पार्ट कह रहा कि टू एक्स का स्कॉयर माइनस सिक्स एक्स प्लस थ्री इसको कर लोगे की नहीं जल्दी बता यह होम वर्क है यह क्या है भाई साहब यह होम वर्क है अरे यार सिम्पल सी बात है इसको तुलना करोगे एक कमान दूए आएगा बी कमान माइनस चाह आएगा सी कमान तीन आएगा विभीत कर डी कमान निकाल लो चलो अभी तुरंद बताओ यह बारा क्या है संजीत कुमार 12 क्या है वाटी 12 जल्दी बताओ सभी बताएंगे जितने बच्चें सब बताएंगे मनें दो सवाल कर वाए है बीट कर डी कमान क्या हैगा अरे बारा अंसर नहीं आएगा यार पहले बताओ वीटकर कमान चलो जल्दी करो डी का मान बताओ रेडी हो जाओ बच्चा फटा फट चलो देखो मैंने कई सवाल करवा हैं अगर इसको नहीं करोगे तो इसका मतलब आप बेमानी कर रहे हो आप बेमानी कर रहे हो हमारे साथ इसका मतलब अगर आप नहीं करोगे इसको तो कि यह बिबित कर कमान बता रहे हो बच्छा आपकी उत्तर बता रहे हो इसमें दो अंसर करने है न अरे यार तुम लोगों को मैं क्या बताऊं बिबित कर यह बी स्क्वाइर माइनस फूर एसी निकालो ना तो बी का मतलब यह माइनस च्वाइर माइनस फूर एए कमान दो सी कमान तीन यह 36 माइनस चाट दूना आठ त्रिक चोविस अच्छा यह बीद कर बता रहे थे बच्चा बारा आएगा ना ट्रॉयल आएगा इसका मतलब क्या है यह मूल कैसे होंगे भाई देखो अब मूलों की परकृति लिखोगे कह रहा था मूलों की परकृति भी तो ग्यात करना है और बाद में मूल भी ग्यात करना है मूलों की परकृति लिखो मूलों की परकृति कैसे होगी यह परकृति मैंने गलत लिखा का कि परकुरित होता है का होता है परकृत हिंदी बहुत कठीन होती ही आनेड चारा फूरूट इंग्लिस में आसान होता है छेयर फूरूट बते को यहां पे ध्यान दो मूझों के परकृति ऐस्तम भी कुंख always अब आगे देखो यह ठीक है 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 आता हां अता हां क्या करोगे तीफरी कंडिशन दूसरी कंडिशन पहली कंडिशन मैंने बताया था ना बच्चा लिको पहली कंडिशन अता दो भिन वास्तविक मूल होंगे अधा दो भिन वास्तविक मूल होंगे दो भिन भिन वास्तविक मूल होंगे और अगर यह सुन के बराबर होता तो दो बराबर और वास्तविक मूल होते ठीक है? अगर बड़ा है तो भिन भिन अगर बड़ा है तो दो भिन भिन मूल होंगे लेकिन वास्तविक होंगे, रियल रूट होंगे और अगर सुनने के बराबर है तो दो बराबर और वास्तविक मूल होंगे लेकिन अगर इसका मान यह जो आया यह सुनने से भी छोटा है, माइनस में है तो इसके कोई भी मूल नहीं होगा अब इसका मूल तुम लोग खुद से निकालोगे माइनस भी प्लस माइनस अंडरूट डी अपांट टू ए रखके मूल निकाल ले न मैं नहीं बताऊंगा मैंने दो कुष्चन करवा दी है सेम टू सेम आप लोग भी थोड़ा दिमाख लगा लो ना भाई साहब आ जायेगा सूसील जी देर में कहें आ रहे हो आप एक काम कर सकते ओभी कलास बाद में भी देख सकते हो ठीक है कलास को बाद में भी आप सकते हो अभी जैसे खतम होगी तो जिपते भी नए साथी जुड़े हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन आन करें फटाफट देर ना करें अगर आपके पास मनोहर प्रकासन की बुक है या कोई भी बुक है ठीक है कोई भी बुक है आपके पास कोई दिक्कत नहीं है आपको सब समझ में आएगा बच्चा सिलेबस से आता है कच्छा दसुई की परिच्छा में आप यूपी से हो जारखंड से हो बिहार से हो दिल्ली से हो मुंबई से हो कहीं स से होता है ठीक है बात समझ में आ रही ना जाहिद खान तो था सब के लिए होता हर जगा के लिए होता है अब आपको एक बात बतारे जो बच्चे डेली और रेगुलर पढ़ना चाहते हैं पहला नंबर तुछ चैनल को सबस्क्राइब कर लें ढूंबर का करेंगे ना दूसरा नंबर चैनल को सब्सक्राइब करके वो डिस्क्रेप्शन देखें वीडियो का आपको पीबियार इस्टडी के टेली गराम चैनल की लिंक दी गई है आप सभी टेली गराम चैनल जरूर जोईन कर लीजिए क्योंकि टेली गराम में जो भी कलास चलती है उसकी इंफॉर्मेशन आपको दी जाती है ठीक है ना बच्चा ये चीज आप कर सकते हो इसके अलामा ये नंबर मैं यहां पर लिख रहा हूं आप इस वाटसब नंबर पे अपना नाम कलास का नाम और अपने जिले का नाम तीन चीज लिखके भेजोगे तो आपको गरूप में जोड़ दिया के लिए कुछ कंडिशन होती है वह आपको अहां बताए जाएगा ठीक है तो आज की कलास यहीं पे खतम होती यह कलास हर दिन सुबह 8 बज़े से सुरू होती है और एक बात बता दें अक्सर यह कलास आपकी पीवीर स्टेडी चैनल नंबर 3 पे होती है पीवीर स्टेडी 3.0 चैनल पे इसको भी जाके अभी यूटूब पे सब्सक्राइब कर लेना यह एक नया चैनल है ठीक है नाजिया खातून एंसी आर्टी 512 पढ़ना चाहती है नाजिया जी बिल्कुल आप नंबर पे इंक्वाइरी करिए सर आपको बताएंगे कि आपको कैसे करना है ठीक है ब कि रंजन कुमार हमारे पास दो लाख बच्चे हैं और इस दुनिया में ना बहुत परकासन की किताबे हैं अगर आप सब लोग सजेशन दोगे थम पागल हो जाएंगे ठीक ना क्योंकि हर कोई अलग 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 चाहता है कि कम्पटेटिव कुईश्चन को हल करके बता सकत से मतलब आप जो कहना चाहते हो मैं समझ गया आप रात आठ बज़े वाली कलास देखिए कंपटेशन वाली ठीक है रात आठ बज़े से कलास होती है इसी चैनल पे टेट सीटेट सूपर टेट एससी बाइंक रेलवे आप कुछ भी दे रहे हो इस समय नंबर सिस्टम चल रह लीजिए वहां पर आपको डाउट सेशन मिलेगा डाउट पूछने का आप डाउट पूछ सकेंगे फिर ठीक है तो पी बीर स्टेडी आप में जाके आप कोर्स लीजिए चाहे जो भी आप जोईन करिए ससी बाइंक रेलवे कोई भी कोर्स जोईन करिए और आप पूछिए सवाल पूछिए ठीक है मिलते हैं फिर अगली कलास में जैहिंद बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को बिनम्रता पूर्बक आपसे एक निबेदन है कि आप इस कलास को जादा फिजादा सेयर करेंगे अपने सभी साथियों में सेयर करेंगे फेस्बुक वाट्साइप ट् करें आगे बढ़ें बेस्ट आफ लग्ट